हाँ जी, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप लोग? सर वेरी गुड गुड। मैंने कहा था आज कुछ एडवांस लेवल के क्वेश्चंस होने वाले हैं। हाँ, कब कहा था? कल। तो आ जाए क्वेश्चन स्टार्ट करें। और ये रहा, बाप रे बाप, पहले ही क्वेश्चन ले लिया और बड़ा मुश्किल क्वेश्चन लिया है। लिखा the NSE 50 index future are traded. NSE index मतलब सर ये स्टॉक इंडेक्स है, yes, with rupee value being rupees hundred per index point. एक पॉइंट पे सौ रुपए का ट्रेड होता है। ऑन 15 सितंबर, ठीक है, 15 तारीख को द इंडेक्स क्लोज, बोले इंडेक्स का वैल्यू था 1155। कब की बात है जी? ये 15 तारीख की बात है, ठीक है सर। इंडेक्स की वैल्यू थी 1195। And December future last trading date were trading at 1225। सुनना ध्यान से बेटे, सुनोगे वो क्या समझा रहा है, पहले सुन लेते हैं। उनका ये कहना कि आज की डेट है 15 सितंबर और स्पॉट प्राइस आज का बोले है 1155 और आज ही की डेट में दिसंबर फ्यूचर प्राइस दिया हुआ है, दिसंबर फ्यूचर लास्ट ट्रेडिंग डेज, ठीक, और कितना 1225। बोले ये इस पे आप बैटिंग करोगे, अगर आपको दिसंबर के लिए बैटिंग करना तो इस पे बैटिंग करोगे, ये बढ़ेगा कि कम होगा। आज का रेट है 1155, इसके थ्रू हम थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालेंगे और उसका कंपैरिजन हम 1225 से करते हैं, यही काम होता था, ठीक है। हाँ, लेकिन एक बात है, जैसे मैंने अपसाइड बैटिंग किया कि रेट जो दिसंबर फ्यूचर का वो बढ़ेगा, और मान लो यहाँ रेट वाकई बढ़ गया, 1227 पॉइंट हो गया, तो मैं जीत गया कितने से? दो रुपए से नहीं, दो इंटू सौ, एक पॉइंट मतलब सौ रुपया के बराबर, ऐसा बोला है, ठीक है। कब के लिए बैटिंग हो रही है? 15 दिसंबर, 15 दिसंबर। आगे बोल रहा है हिस्टोरिकल डिविडेंड यील्ड तीन परसेंट पर एनम, ठीक है, डिविडेंड यील्ड दिया तीन percent per annum, and borrowing rate दिया है 9.5% पर एनम, ठीक है। Determine whether on September 15 December the December future was under price, या वो बोल रहा आप निकालिए थियोरेटिकल प्राइस और उससे कंपेयर कीजिएगा फ्यूचर प्राइस और फिर देखो बताइए कि अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है। तो पिछली क्लास में भी तो सर हमने यही किया था।
अब सवाल है कि स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर है, सेंसेक्स निफ्टी है, तो हमें कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग लेना चाहिए कि नॉर्मल लेना चाहिए? अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन माने, पर्सनल, मैं फिर से बोलूँ पर्सनल, आईसीएआई क्या बोलता, तो हम कहें कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ही लेना चाहिए। पर कुछ क्वेश्चन, अब बड़ी दिक्कत की बात है, कुछ क्वेश्चंस में स्टॉक इंडेक्स के स्पेशली वही क्वेश्चन किसी में कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग लिया है इंस्टीट्यूट ने बिना बोले और किसी में नहीं लिया। सर इस क्वेश्चन में नहीं लिया, सर हमें क्या करना है? आप एक नोट लिख सकते हो कि हम कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ले रहे हैं, पर हम ऐसा बोल सकते हैं, अब ऐसा बोल लेते हैं क्योंकि इसमें कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ना तो बोला है करने के लिए, ठीक है, और ना तो कहीं इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग की, नहीं दिया है तो हम नहीं यूज करेंगे। मेरी बात समझने की कोशिश करना। क्या है वो जो 4096 डिवाइडेड बाय 4, वो हम लोग जानते हैं, बाकी हर बच्चा नहीं जानता, उनको तो इंफॉर्मेशन चाहिए तभी कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो हम आज से एक चीज पकड़ ले, एक ही काम करें, चाहे क्वेश्चन स्टॉक इंडेक्स का हो चाहे क्वेश्चन स्टॉक का हो। हालांकि मैंने पिछले लेक्चर में बोला था कि लेना चाहिए, पर वो मेरी पर्सनल ओपिनियन थी। अब मैं फिर से बोल रहा हूँ, आईसीएआई के हिसाब से चलते हैं, चाहे क्वेश्चन स्टॉक फ्यूचर को चाहे क्वेश्चन स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर को, निफ्टी का हो, अगर क्वेश्चन में बोला है 12% पर एनम कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग तो पक्का लेंगे, या तो क्वेश्चन के नीचे इंफॉर्मेशन में गिवन करके लिखा तो ले लेंगे, अगर कुछ भी नहीं है, इंफॉर्मेशन भी नहीं है, तो सर जी नहीं लेना। सर पक्का ना, बाद में बदलना मत, पक्का भाई पक्का। हाँ, लेकिन मेरा काम, मेरी ड्यूटी क्या रहेगी? मेरी ड्यूटी ये है कि मुझे आपको बताना है कि किस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ये सब कुछ था, कहीं भी इंफॉर्मेशन नहीं थी तो भी ले लिया है, ताकि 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 बाई चांस सेम क्वेश्चन आ जाए तो हमको याद तो रहता है कि यार इसमें तो हम कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग लेकर कर ले। सर ऐसे में तो याद करना पड़ेगा कितने क्वेश्चंस हो गए। बेटे मेरी बात समझो, ऑटोमेटिक हो जाएगा। अभी इसमें क्या कोई इन्फॉर्मेशन, हमारा रूल्स, रूल्स फॉलो करें, क्या कोई इन्फॉर्मेशन है? नहीं है, नहीं लेंगे, ठीक है। अच्छा और एक बात सर, ये 365 दिन एक साल में ऐसा क्यों दिया हुआ? हाँ वैसे तो सर 15 सितंबर से 15 अक्टूबर एक महीना, 15 नवंबर दो महीना, 15 दिसंबर तीन महीना बाद खत्म करो ना यार। हाँ लेकिन बेटे क्योंकि ऐसा दिया एक साल में 365 दिन लेना है तो हमें डेज में कैलकुलेशन करना पड़ेगा, तो ये भी एक रूल्स है। अगर ये लाइन नहीं होती तो मैं तीन महीने का फ्यूचर प्राइस ले लेता, पर ये लाइन लिखी है 365 दिन, इसलिए मुझे डेज में गिनना पड़ेगा। तो चलो आ जाते हैं, दिन भी गिन लेते हैं।
सर पंद्रह से पंद्रह ऐसा लेते हैं क्या? पहले पंद्रह से तीस सितंबर ले लो ना सर, ज़्यादा अच्छा। तो पंद्रह दिन ये सर, उसके बाद थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होता है, आपको याद है ना? हाँ थर्टी वन डे, और सर फिर तीस नवंबर होता है, तीस दिन ये और पंद्रह दिन ये, तो टोटल कितना हो गया? पंद्रह पंद्रह तीस और तीस साठ और तीस, नाइन्टी वन डेज लेना पड़ेगा आपको, एक दिन ज़्यादा। बहुत ज़्यादा आंसर में फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, पर खैर ये काम आपको करना पड़ेगा। तो चले जी, ओके सर, लिखोगे first theoretical future price, point number one कर रहा हूँ। थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस, तो कैसे है फॉर्मूला हमको पता है sir, F is equal to S, continuously compounding नहीं लेना है, ठीक है, तो इंटू वन प्लस आर, नहीं सर क्योंकि डिविडेंड यील्ड दिया है तो हम अपना शॉर्टकट लगाएँगे ना, ये टाइम पास क्यों करें। वन आर माइनस डी, ऐसा ऐसा कुछ किया था हमने। हाँ सर याद आया, याद आया। चलो जी कितना है, ग्यारह सौ पंचानवे, ग्यारह सौ पंचानवे into one. Rate of interest कितना बोल है, zero point zero nine five minus zero point zero three period ninety one divided by three sixty five और पूरा ब्रैकेट लगा दो। सर ये क्यों, ये मजबूरी है, तीन सौ पैंसठ दिन दिया है। ग्यारह सौ पंचानवे point zero nine five minus point zero three, zero point one plus है ये, zero point zero six five ninety one divided by three. Sir सुनो ना, एक स्टेप क्यों बेकार में आप सीधा कर लेते हैं, क्या फ़र्क पड़ा।
मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ ये सब टाइम पास नहीं, इसको तो आप स्टेप में क्यों सॉल्व कर रहे हो, जबकि आपकी आदत नहीं है स्टेप्स में सॉल्व करने की। Point zero nine five minus point zero three into ninety one divided by three sixty plus one, one point zero one six two, पक्का ना भाई। Nine point five minus three into ninety one divided by three sixty five divided by hundred plus one, one point zero one six two, ठीक। तो one one nine five into one point zero one six two, answer आ गया one two one four point three six. और एक्चुअल में कितना चल रहा है, बारह सौ पच्चीस, और ये फ्यूचर is over priced, तो बस यही लिखते हैं। तो लिखोगे since actual future price that is बारह सौ पच्चीस is more than theoretical future price, it means future is overpriced. पहला काम हो गया। दूसरा, what arbitrage transaction is possible to gain out this mispricing. वैसे तो यही लिख सकता था, पर फर्स्ट का जवाब फर्स्ट में दिया तो सेकंड का जवाब सेकंड में दूँगा। ठीक है सर। पॉइंट नंबर टू, क्या मांगा है, क्या arbitrage पॉसिबल है to gain out this mispricing. तो लिखते हैं we should Buy spot and sell future for arbitrage. ठीक है, पॉइंट नंबर टू भी हो गया। थ्री में क्या बोल रहा है, calculate the gains और loss if the index on 15 December closes at 1260 या क्या। पॉइंट नंबर थ्री, तो थ्री के लिए पहले तो कुछ इन्फॉर्मेशन लिखना पड़ेगा आपको। हाँ जी सुनोगे बेटे, पॉइंट नंबर थ्री करने जा रहे हैं, arbitrage बोलेंगे जिसे, arbitrage. और arbitrage में हम टुडेस ये लिखेंगे, आज के दिन की सिचुएशन। तो बाय के लिए क्या करोगे, बोरो, कितने रुपए का है, ग्यारह सौ पंचानवे, borrow rupees one one nine five at the rate कितने परसेंट पे उधार लोगे साहब? सर हम उधार लेंगे nine point five percent per annum. Borrow ग्यारह सौ पंचानवे at the rate nine point five percent per annum for ninety one days. Borrow कर लिया। अब क्या करोगे, बाय, नहीं यहाँ गड़बड़ है, ग्यारह सौ पंचानवे नहीं, एक पॉइंट सौ रुपये का, तो ग्यारह सौ पंचानवे इंटू हंड्रेड यहाँ चेंज करना पड़ेगा। सब गड़बड़ हो गया सर, कोई बात नहीं, होता है। Borrow one one nine five into hundred रुपीस एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ at the rate nine point five percent per annum for ninety one days, ठीक। बाय निफ्टी एनएससी, क्या नाम था उसका, एनएससी फिफ्टी एट वन वन नाइन फाइव। और क्या करेंगे, सेल फ्यूचर एट कितने में भाई, बारह सौ पच्चीस चल रहा ना शायद प्राइस, बारह सौ पच्चीस, ठीक है। ये काम आपको दिखाना पड़ेगा। अब बेटे अब बात करते ऑन मैच्योरिटी की। अब ऑन मैच्योरिटी दो चीजें हो सकती है। क्या आपको दो प्राइस दिया हुआ है? हाँ, तो arbitrage किसी और तरीके से दिखाना पड़ेगा। अगर दो प्राइस दिया है तो कैश इनफ्लो कैश आउटफ्लो मत करो। दो प्राइस दिया हुआ कैलकुलेशन, अगर रेट बारह सौ साठ हो जाए या ग्यारह सौ पचहत्तर हो जाए तो फिर काम क्या होगा, तो सीधा करते ऑन मैच्योरिटी। रेट कितना कितना हो जाए बोल रहा है, रेट हो सकता है बारह सौ साठ और ग्यारह सौ पचहत्तर। पहला रेट बारह सौ साठ या तो प्राइस कितना हो सकता है ग्यारह सौ पचहत्तर। अब मुझे arbitrage निकालना, ठीक है, ठीक है सर। चलो जी, सोचते हैं आराम से, सोचते हैं काम। सबसे पहले क्या किया, बोरो किया, तो आपको क्या करना पड़ेगा, रीपेमेंट। सर रीपेमेंट तो करना ही पड़ेगा, ठीक, रीपेमेंट करना पड़ेगा। कितना बोरो किया था हमने सर, एक लाख पंचानवे हजार, एक लाख उन्नीस हजार पाँच सौ नाइन्टी वन डेज। तो कितना आया था हमारा फैक्टर, वन पॉइंट नहीं, ये अलग लेना पड़ेगा, point zero nine five into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ, प्लस वन, हमें वापस करना पड़ेगा one point zero two three seven with interest, one point zero two three seven into एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ, हमें वापस करना पड़ेगा एक लाख बाईस हज़ार तीन सौ बत्तीस किसी भी हालत में, चाहे प्राइस कुछ भी क्यों ना हो जाए। ठीक। और जो आपने बाय किया उसको क्या करोगे, सेल, एनएससी 50। सेल करने से क्या होगा, पैसा आएगा। कितना, ग्यारह सौ पंचानवे, बारह सौ साठ में सेल करोगे तो पैसा आएगा बारह सौ साठ इंटू सौ, सर एक लाख छब्बीस हज़ार आएगा, आएगा एक लाख छब्बीस हज़ार। और यहाँ ग्यारह सौ पचहत्तर इंटू सौ, एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ आएगा सर, एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ आएगा, आएगा तो ये नहीं होगा। ठीक है, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, अब फ्यूचर, अब फ्यूचर की बात कर लेते हैं। गेन और लॉस ऑन शॉर्ट पोजीशन। यहाँ आपका कौन सा शॉर्ट पोजीशन, प्राइस कम होना चाहिए, प्राइस बढ़ गया तो लॉस है बारह सौ साठ माइनस बारह सौ पच्चीस इंटू सौ, तो यहाँ थर्टी फाइव हंड्रेड का सर लॉस है आपको। और यहाँ कम हो गया बारह सौ पच्चीस माइनस ग्यारह पचहत्तर इंटू सौ, और यहाँ प्रॉफिट है कितने का, फाइव थाउजेंड। बस भाई ख़त्म। भगवान से प्रार्थना करो कि arbitrage गेन निकाल रहे हैं तो एक जैसा आ जाना चाहिए। चलो देखते हैं। एक लाख, एक लाख छब्बीस हज़ार माइनस पैंतीस सौ minus one twenty two three three two, तो ये आ गया वन सिक्सटी एट का arbitrage गेन। और यहाँ भी कर लो एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ प्लस पाँच हज़ार minus one twenty two three three two, एक सौ अड़सठ। एक चीज़ और था साहब, डिविडेंड। आज तो पता नहीं क्लासेस में बड़ी दिक्कत हो रही है, हम डिविडेंड कैसे भूल सकते हैं। डिविडेंड क्या होगा सर, डिविडेंड मिलेगा सर, ठीक है भाई उसको भी ले लेते हैं, दिक्कत की बात। डिविडेंड रिसीव्ड बताओ डिविडेंड कितना मिलेगा? डिविडेंड मिलेगा मतलब प्लस हो जाएगा कितना, ग्यारह सौ पंचानवे इंटू सौ इंटू कितना परसेंटेज है, three percent into three percent into कितने दिन का, ninety one divided by three sixty five, ग्यारह सौ पंचानवे into hundred into three percent into ninety one divided by three sixty five. This is dividend received eight ninety three, eight ninety four, और यहाँ भी कितना आएगा एट नाइन्टी फोर ही आएगा। डिविडेंड का अमाउंट तो एक जैसा रहेगा। अब कोई दिक्कत है क्या? नहीं, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आंसर सर आ गया। तो सर 168 तो आया था, प्लस 894 और कर लीजिए, yes 1062 approx. This is arbitrage gain. Sir ये क्वेश्चन मुश्किल नहीं था, बस वो क्या है बहुत सारी चीज़ें हम भूल जा रहे थे। हाँ भाई पहली क्लास है तो आप भूलते हो तो मैं भी भूल सकता हूँ, ऐसा तो है नहीं। आज के दिन की पहली क्लास थी, पहला क्वेश्चन था, ठीक है सर। एक बार फिर भी क्रॉस वेरीफाई करने में क्या दिक्कत है, कर लेते भाई, कर लेते, बात सही है। कहाँ गया, ये है अपना थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस और ये है, इससे इसका कंपैरिजन करते बारह सौ पच्चीस minus one two one four point three six और इंटू किससे करेंगे, सौ से, वन ज़ीरो सिक्स फोर के आसपास आना चाहिए। वन ज़ीरो सिक्स टू यहाँ राउंड ऑफ कर रखा ना, इसी वजह से चलेगा। तो इस क्वेश्चन में क्या सीखने को मिला, हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा आपको। सर इस क्वेश्चन में तो सीखना ही सीखना था। पहली बात, स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर दिया है तो कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते हो, डिपेंड करता है कि इंफॉर्मेशन क्या दिया है। दूसरी बात, जब भी 365 दिन ऐसा डेज में दिया रहेगा तो हमें कैलकुलेशन डेज में करना पड़ेगा। तीसरी बात, अगर दो प्राइस दिया है तो arbitrage जो होगा वो कैश इनफ्लो कैश आउटफ्लो वाला नहीं होगा, इस तरह से आपको करना पड़ेगा दो प्राइस के हिसाब से। हालाँकि आंसर दोनों में एक जैसा आएगा, दो प्राइस दिया है तो। इस क्वेश्चन में हम एक चीज भूल गए थे, डिविडेंड रिसीव्ड 100% इस टाइप का क्वेश्चन में हमने डिविडेंड वाला क्वेश्चन किया नहीं था, इसलिए हम कंफ्यूज हो गए थे। अगला क्वेश्चन क्या है? जी सर बहुत टाइम लग गया इसमें, यस लगना ही था।
चलो जी, ये एक बेहतरीन क्वेश्चन है आपके सामने, जैसा अभी क्वेश्चन किया था वैसे ही वाला है और भी अच्छा है। एग्जाम में ये क्वेश्चंस जो करवा रहा हूँ ना आज की क्लास में, ये करके पक्का चले जाना, सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। लिखा suppose current price of an index is rupees, rupees में दिया है, चिंता वाली बात नहीं, ठीक है, रुपीज 13,800, ठीक, and yield on index is 4.8% per annum. 6 month future, यहाँ तो डेज वाला चिंता नहीं है, 6 month future contract on index is trading at rupees 14340। Spot price दिया है, फ्यूचर प्राइस दिया है, और कोई शक की बात नहीं कि ये जो फ्यूचर प्राइस है ये एक्चुअल वाला है, थ्योरेटिकल नहीं है। और डिविडेंड यील्ड भी दिया 4.8% per annum. Assume that risk free rate of interest 12%, ठीक है जी, थ्योरेटिकल निकालने के काम आएगा। So Mister X and arbitrageurs can earn an abnormal rate of return irrespective of outcome after. बोले शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना हो जाए, क्या जो नॉर्मल है उससे ज्यादा हम कमा सकते हैं? हाँ, तभी तो वो गेन होगा, arbitrage गेन। It means हमको पहले से पता लग गया नॉर्मल लोग क्या कमाते हैं, हमें उससे मतलब नहीं, हमें कुछ स्ट्रेटजी एडॉप्ट करके हम अकेले कमा रहे हैं, this is arbitrage. मतलब शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना जाए सर, arbitrage गेन निकालना है ना, हाँ जी। You can assume that after 6 month index closes at 10,200 and rupees 15,600, 10,200 भी हो सकता है, 15,600 भी हो सकता है, ठीक है, दो प्राइस दिया हुआ है। And 50% of stock included in index, 50% of stock index, stock included in index shall pay dividend in next. जितना मेरा पोर्टफोलियो ना इंडेक्स, उसमें से 50% जो डिविडेंड यील्ड मिलने वाला है ना, 50% मुझे मिलेगा, मिलेगा है तो ये, ये हिस्टोरिकल है, मतलब 50% मतलब डिविडेंड यील्ड से जो डिविडेंड निकालोगे पूरा मत माइनस करना, सिर्फ 50%। Also calculate implied risk free rate. बेटे ये क्वेश्चन करके जाना, इसमें सब कुछ है। खास बात है arbitrage जैसे हम कर रहे थे इसमें arbitrage नहीं, वैसे नहीं होगा क्योंकि दो पॉसिबल प्राइस दिया है, तो जो प्राइस लेकर हम गेन निकालने की कोशिश करेंगे। तैयार हो जी? यस। तो पहला काम करते हैं सर, पहला काम क्या करेंगे, थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालेंगे सर। ओके सर, समझ में आ गया हमको, गुड। जैसे कर रहे थे वैसे फर्स्ट Theoretical future price, theoretical future price. Theoretical future price निकालने के लिए हमें सबसे पहले फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, cost of carry model, F is equal to S into sir one plus R minus D करेंगे क्या? नहीं सर, अब मैं सीधा सीधा काम कर रहा हूं और सुनो अब मैं क्या कर रहा हूं, S one plus R minus D ऐसा वाला करो, नॉर्मल जैसा हमने पहली क्लास में किया था। सर आप, आप ऐसा कीजिए ना, बारह परसेंट में से four point eight percent minus कर दीजिए, बात खत्म। बेटे वैसे मैं करता अगर बारह परसेंट इस पे लगता और फोर पॉइंट एट परसेंट इस पे लगता तो सर लग तो रहा है ना बेटे। बेटे नहीं, डिविडेंड जो है वो फिफ्टी परसेंट है, कर सकते हो फोर पॉइंट एट का आधा कर लो, हो जाएगा, पर क्यों झंझट में पड़े यार, नॉर्मल करते हैं। ठीक है सर, स्पॉट प्राइस कितना, तेरह हजार आठ सौ, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, बारह परसेंट, तो छह महीने का छह परसेंट। सवाल है डी, तो डी कैसे आएगा सर, तेरह हजार आठ सौ into four point eight percent into six by twelve, इस तरह से डिविडेंड सर, ठीक है ना, छः महीने का। लेकिन सुनो इसके अलावा और कहानी है, कितना से फिफ्टी परसेंट ही हमें डिविडेंड मिलने वाला है, बस ये एक बात थी। अगर सिर्फ इतना होता तो मैं यही एडजस्ट कर लेता। तेरह हज़ार आठ सौ into four point eight percent into six by twelve into fifty percent, मतलब यहाँ आ गया one sixty six, one sixty five point six है सर। तो आप लीजिए ना पूरा, ठीक है भाई, खुश, ओके। तो ये है कहानी, इसलिए मैंने ये काम कर रहा, ठीक है जी। जैसे वर्किंग नोट टाइप का हो जाएगा, आप दिखा देना कहीं भी। आंसर कितना, यहाँ कितना लिखना पड़ेगा, यहाँ मुझे लिखना पड़ेगा one sixty five point six zero.
तो तेरह हज़ार आठ सौ into one point zero six minus one sixty five point six zero rupees one four four six two point four zero. ठीक है, हाँ बोलो। हाँ सर, हाँ ठीक है, ठीक है सर। सुनो ना एक बात और, ये आपने कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग क्यों नहीं लिया? लेना चाहिए, मेरा पर्सनल ओपिनियन। आईसीएआई ने नहीं किया, मैं फिर से बार-बार वही बात बोलूंगा कि अगर कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग लिखा है या इंफॉर्मेशन दिया है तो लेंगे, अगर नहीं लिखा तो नहीं लेंगे। आईसीएआई के हिसाब से चलेंगे। सीधा सी बात ये हुई कि कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग मैं यहाँ नहीं ले रहा हूँ, भले ये निफ्टी है, नहीं लूंगा मैं। ठीक है सर, ओके ओके ओके, ठीक है सर, यहाँ तक हो गया। अब इसके बाद क्या करना, अब बताओ बेटे, ये निकाला आपने थियोरेटिकल चौदह हज़ार चार सौ बासठ और एक्चुअल कितना चौदह हज़ार तीन सौ चालीस। बोलो फ्यूचर is under price की over price? Sir under price सस्ता है, तो फिर क्या काम करोगे आप? सर हम क्या करेंगे, हम कर लिखेंगे यहाँ स्टोरी, और स्टोरी क्या लिखोगे, since actual future price, actual future price वो चौदह हज़ार तीन सौ, सर यहाँ लिख भी दोगे क्या, खुश, is less than theoretical future price, that is one four four six two point four zero. It means future is, बोलो जल्दी से, अंडर की over, future is, future is under priced, hence, जल्दी बोलो, फ्यूचर अंडर प्राइस तो बाय फ्यूचर सेल स्टॉक, क्या बोल सकते हैं, sell stock and buy future, sell spot, spot होना चाहिए, sell spot and buy future. यहां तक स्टोरी में कोई चेंज नहीं है, यहां तक तो arbitrage गेन वैसे ही करेंगे जैसे कर रहे हैं, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इसके बाद हमें क्या करना पड़ता है, इसके बाद arbitrage प्रोसेस करके दिखाना पड़ेगा आपको। ठीक है सर, तो अब बात करते हैं arbitrage प्रोसेस की।
arbitrage process. आज, आज क्या करने वाले हैं सर? चलो ठीक है सर, वो भी लिख लेते हैं। टुडे आज क्या काम होने वाला है? आज, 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 आज सर, आज सबसे पहला काम सेल करना। स्पॉट का मतलब क्या है सर? इसका मतलब है हम शॉर्ट सेल करेंगे। क्या शॉर्ट सेल करेंगे? आज के प्राइस पे कितने पे? 13,800 पर। और जो 13,800 आएगा उसको हम इन्वेस्ट कर देंगे कितने परसेंट पे? 4.8, नहीं भाई कहाँ इस पे यार, 12% पे। कितने महीने के लिए? 6 महीने के लिए। और एक हमें और क्या करना है? बाय फ्यूचर, फ्यूचर बाय करना है, बस खत्म। ठीक है सर, लिखे कि यस, शॉर्ट सेल एट रुपीज। आज का प्राइस क्या चल रहा है साहब? सर आज का प्राइस चल रहा है तेरह हज़ार आठ सौ, तेरह हज़ार आठ सौ। शॉर्ट सेल करेंगे तेरह हज़ार आठ सौ। इसके बाद इन्वेस्ट रुपीस तेरह हज़ार आठ सौ at the rate twelve percent per annum for six month. अगला डॉट, ये काम हो गया जी। जी सर हो गया, दो काम कर लिए। तेरह हजार। सर शॉर्ट सेल का मतलब भाई किसी से उधार लेकर बेच के वो पैसा और सामने वाले को वापस करूँगा मैं शेयर, कब वापस करूँगा सर? छह महीने बाद एग्जैक्टली। इसके बाद क्या होगा? इसके बाद सर और एक काम करना, बाय फ्यूचर एट क्या रेट चल रहा है जी? चौदह हजार तीन सौ चालीस। अगर दो पॉसिबल प्राइस दिया नहीं होता तो मेरा काम हो गया था। मैं क्या करता, मैं चौदह हजार तीन सौ चालीस का खरीदता इस रेट पे, और फिर मैं जिससे मैंने शेयर लेकर बेच दिया था उसको वापस कर देता, यही था।
लेकिन समस्या क्या है, एक्चुअल में तो स्टॉक फ्यूचर का मतलब है आप स्टॉक एक्सचेंज से खरीदोगे ही नहीं, आप तो बैटिंग कर रहे हो, उस हिसाब से समझा कर बताइए, तो उस हिसाब से समझा देंगे। बेटे देखो मेरी बात समझ, ऐसे तो अगर प्राइस नहीं दिया होता, मेरी बात समझने की बार बार मैं कोशिश कर रहा हूँ, अगर ये दस हज़ार दो सौ पंद्रह हज़ार छः सौ नहीं दिया होता तो फिर मैं एक स्टोरी बनाता कि मैं फ्यूचर पे मैंने स्टॉक एक्सचेंज से चौदह हज़ार तीन सौ चालीस में शेयर खरीदने का वादा कर लिया था, तो छः महीने बाद मैं चौदह हज़ार तीन सौ चालीस में खरीदता और फिर मैं वापस कर देता। लेकिन यहाँ तो एक्चुअल में होता ही नहीं है। आप भी सच्चाई जानते हो कि सर स्टॉक एक्सचेंज शेयर बेचेगा नहीं, आप तो बैटिंग कर रहे हो, तो यहाँ आपको बैटिंग के हिसाब से ट्रांजेक्शन दिखानी पड़ेगी। इट मीन्स बाई का मतलब क्या होता है सर, लॉन्ग पोजीशन, हम ब्रैकेट में लिखे लॉन्ग पोजीशन, अपसाइड बैटिंग, ठीक है। बस अब बात करते हैं कब की, आफ्टर सिक्स मंथ, मतलब ऑन मैच्योरिटी। दो पॉसिबल प्राइस कितना कितना दिया है भाई, चेक करो सर, दस हज़ार दो सौ और पंद्रह हज़ार छः सौ, दस हज़ार दो सौ और पंद्रह हज़ार छः सौ प्राइस ऐसे लिखते हैं। इस बार थोड़ा सा प्रेजेंटेशन चेंज, प्राइस दस हज़ार दो सौ, पंद्रह हज़ार छः सौ, दस हज़ार दो सौ भी हो सकता है प्राइस, पंद्रह हज़ार छः सौ भी हो सकता है। आर्बिट्रेजर क्या काम करेगा ये मुझे समझाना है, ठीक भाई, ठीक है। सबसे पहला काम वन बाय वन काम करेंगे, ठीक है। जो मैंने शॉर्ट सेल किया था और जो इन्वेस्ट किया था कितने में, जो मैंने शॉर्ट सेल किया था मुझे बाय करना पड़ेगा, यस बाय शेयर्स, शेयर्स या पोर्टफोलियो लिख सकते हैं, and return to stock lender. Stock exchange से नहीं खरीदूंगा, किसी और से शेयर खरीद के मुझे स्टॉक लेंडर को वापस करना पड़ेगा। कितने में, जो भी रेट है, मतलब अगर दस हज़ार दो सौ है तो मुझे यहाँ कितने में खरीदना पड़ेगा, दस हज़ार दो सौ में खरीदना पड़ेगा आउटफ्लो। अगर सर पंद्रह हज़ार छः सौ है तो मुझे कितने में खरीदना पड़ेगा, पंद्रह हज़ार छः सौ में खरीदना पड़ेगा।
ठीक है, अगला डॉट, ये वाला काम हो गया। इन्वेस्ट किया, इन्वेस्ट किया तो वो इन्वेस्टमेंट जो मैंने बैंक में जमा किया था वो मुझे मिलेगा। यस, इन्वेस्टमेंट अमाउंट मिल जाएगा। कितना मिलेगा सर? तेरह हजार आठ सौ इंटू वन पॉइंट जीरो सिक्स, ये पैसा मिलेगा सर आपको। हमें मिलेगा one four six two eight, one four six two eight. इसके अलावा सर आपने फिर, हाँ यहाँ क्या हो जाएगा, प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और loss on long position of future. Upside betting किया, प्राइस कम हो गया तो लॉस। सर लॉस कितने का होगा? फोर वन फोर जीरो और पंद्रह हज़ार छः सौ यहाँ प्रॉफिट, प्रॉफिट कितने का होगा? बारह सौ साठ। ठीक है, एक चीज़ और भूल गए थे पिछले क्वेश्चन में भी, डिविडेंड। यस सर, डिविडेंड मिलेगा थोड़ी, हाँ वाह यार सब कुछ कवर हो गया। डिविडेंड मिलेगा नहीं, मैंने शॉर्ट सेल किया है तो सामने वाले को मैं शेयर तो वापस करूँगा, प्लस मुझे डिविडेंड का भी कंपनसेशन देना पड़ेगा। हाँ सर ये तो बात थी, dividend compensates to stock lender. Dividend कितना देना पड़ेगा? डिविडेंड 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 एक सौ पैंसठ रुपया साठ पैसे, ये वाला तो हो गया यार। ठीक है, तो पैसा जाएगा ना सर? यस, एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे, एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे। अभी और कुछ बचा है क्या? नहीं, खत्म हो गया। भगवान भगवान आंसर एक जैसा आना चाहिए, दोनों में बराबर। प्लस तो एक ही जगह है, चौदह हज़ार छः सौ अट्ठाईस माइनस दस हज़ार दो सौ minus four one four zero minus एक सौ पैंसठ पॉइंट सिक्स जीरो, और मेरा arbitrage gain one twenty two point four zero आ गया। और भगवान कृपा करना यहाँ भी एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे आना चाहिए तभी सही है। चौदह हज़ार छः सौ अट्ठाईस प्लस बारह सौ साठ माइनस पंद्रह हज़ार छः सौ माइनस एक सौ पैंसठ पॉइंट सिक्स जीरो, वाओ आ गया और आना ही था। This is arbitrage gain.
arbitrage gain एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे। दो प्राइस दिए इसलिए ऐसे करवाया, नहीं तो मैं कैसे करवाता कैश इन पर। आंसर उसमें भी एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे ही आता। अब मुझे बताओ क्या मेरा शेयर का प्राइस चाहे कम हो चाहे ज्यादा हो, क्या एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे ही आएगा arbitrage गेन? यस सर। अगर प्राइस नौ हजार होता तो भी उतना आता सर, प्राइस अगर पच्चीस हजार होता तो भी उतना ही आता सर, उतना ही आता। ओके सर, तो बोलो ये रिस्क है कि रिस्क फ्री? रिस्क फ्री एक सौ बाईस रुपए चालीस पैसे मुझे मिलेगा ही मिलेगा, रिस्क फ्री। कितना लगाने पे मिलेगा अगर देखा जाए तो सर, आज प्राइस क्या है? आज प्राइस है इंडेक्स का तेरह हजार आठ सौ, तो तेरह हजार आठ सौ पर, तेरह हजार आठ सौ पर हम कमाएँगे, पक्का पक्का कमाएँगे एक सौ बाईस रुपए चालीस पैसे। यही बात हुई, यस। तो उस हिसाब से दिस इज आज का प्राइस, निफ्टी का आज का प्राइस कितना, एक सौ बाईस रुपये, सॉरी तेरह हजार आठ सौ, उस पर कितना कमा रहे एक सौ बाईस। तो रिस्क फ्री रेट ये इस हिसाब से रिस्क फ्री ही है। हाँ, तो मैं क्वेश्चन में क्या मांगा, सुनो ध्यान से। Also calculate implied risk free rate, implied risk free rate. तो रिस्क फ्री रेट क्या होगा? इट मीन्स समझाना ये चाहते कि एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे कमाएँगे, तो बस रिस्क फ्री रेट निकालना है। सर जगह कहाँ है आपके पास? थोड़ी सी जगह चाहिए, हो जाए। Implied risk free rate is equal to एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे कमाएँगे, तेरह हज़ार आठ सौ इंटू हंड्रेड पर यह हमें पर एनम में बताना पड़ता है, तो इसको हम पर एनम कर लेते हैं बारह divided by six, one twenty two point four zero divided by तेरह हज़ार आठ सौ into hundred into twelve by six, answer आ जाएगा वन पॉइंट, बस इतना सही क्या? हाँ इतना सही है, one point seven seven percentage. That's it. Question बहुत अच्छा था और प्लीज़ एग्ज़ाम में करके जाना, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आने की उम्मीद पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लगता है कि ज़्यादा होती है। ठीक है, चले अगले क्वेश्चन पे। Yes sir, okay, thank you. अगला क्वेश्चन।
हाँ जी, ये और एक बेहतरीन क्वेश्चन है आपके सामने, और ये थोड़ा सा एम्बिगियस क्वेश्चन है, समझाता हूँ। Future contract is available on R limited that pays, thank God, annual dividend rupees four. ठीक है जी, डिविडेंड दे रखा rupees four, whose stock is currently price, और स्टॉक का अभी स्पॉट प्राइस कितना 125। Each future contract call for delivery of 1000 shares, ठीक, टू स्टॉक इन 1 ईयर। ठीक है, पीरियड हो गया 1 ईयर और कॉन्ट्रैक्ट साइज हो गया 1000 shares. Daily marking to market, ठीक है, the corporate treasury bill rate कितना है 8%। ओके, दिक्कत क्या है इसमें सर? ये कॉर्पोरेट ट्रेजरी बिल, अच्छा वो काम आएगा, काम आएगा। Given the above information what should be the price of one future contract? F निकालना है। अब प्राइस तो एक ही मॉडल है, theoretical future price, cost of carry model. तो पहला काम तो कर ही लेते हैं भाई जल्दी से, कुछ तो नंबर मिले। थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस फॉर्मूला में पता है क्या आपको? हाँ सर, अच्छे से। F is equal to S, right, 1 plus R minus D. Okay, spot price कितना है सर? स्पॉट प्राइस है 125। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? एक साल है तो 1.08। और thank God ने डिविडेंड निकाल कर दे दिया, कितना रुपए? 4 रुपए। आंसर एक सौ, एक सौ पच्चीस into one point zero eight minus four, answer आ गया रुपीस 131। ठीक है, यहाँ तक यस। फर्स्ट पॉइंट में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगला point, if the company stock price decreases by 6%, what will be the price of one future contract? हद हो गई। कब डिक्रीज हो रहा है? एक महीने बाद कि 2 महीने बाद कि 3 महीने बाद? अगर 3 महीने बाद डिक्रीज हो रहा है तो फिर वहाँ से हम आगे कैलकुलेट कर लेंगे, फ्यूचर प्राइस निकाल लेंगे। बताया नहीं सर, बताया नहीं मतलब बच्चे दिख रहा है ना, मेरी बात समझने की कोशिश करना। स्टॉक का प्राइस डिक्रीज हो रहा है 6% से, अगर वो बोलता 6 महीने बाद डिक्रीज हो गया तो मुझे एक साल का फ्यूचर प्राइस निकालना पड़ेगा, तो मैं 6 माह का इंटरेस्ट और मैं उसमें प्लस में थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकाल देता।
पर वो डिक्रीज कब हो रहा है कहीं भी इंफॉर्मेशन नहीं है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ, मैं ये मान कर चल रहा हूँ क्योंकि मुझे सॉल्यूशन पता है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि जिस दिन मैंने अभी यहाँ कितना है 131 फ्यूचर प्राइस, हो सकता है मैं अपसाइड बैटिंग ले लूँ, जिस दिन भी मैं पोजीशन ले लूँगा, लॉन्ग पोजीशन या शॉर्ट पोजीशन कुछ भी, और उसके बाद जस्ट बाद स्टॉक का प्राइस डिक्रीज हो गया। अगर डिक्रीज हो जाता है, अभी तो बात खत्म। If the company stock price decreases by 6%, what will be the price of one? अच्छा फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बोला है तो पहले तो यहाँ ये वाला काम खत्म नहीं हुआ। Price of one future contract is equal to rupees 131 into 1000, तो रुपीस 1,31,000। दूसरा बोल रहा अगर स्टॉक का प्राइस डिक्रीज हो जाए तो बताइए प्राइस क्या होगा। तो ठीक है, पॉइंट नंबर 2 कर लेते हैं। Theoretical future price if stock price decreases by 6%, तो सर स्टॉक का प्राइस हो क्या गया ये तो बताओ। यस, स्टॉक प्राइस अभी क्या प्राइस है भाई सर? 125 माइनस सिक्स परसेंट की अपेक्षा आप 94% में लिख सकते हो, चलेगा ना? यस, एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे हो गए। तो फिर एफ निकाल लेते, एफ इज इक्वल टू एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे वन पॉइंट जीरो एट। मैं मान के चल रहा हूँ पूरे कि आज ही डिक्रीज हो गया, ठीक है, माइनस फोर, एक सौ सत्रह point five zero into one point zero eight minus एक सौ सत्रह point five zero into one point zero eight minus four, तो यहाँ गया रुपीस वन ट्वेंटी टू, कम ही होना है no doubt, one twenty two point nine zero.
ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब पॉइंट नंबर थ्री क्या बोल रहा है, एज ए रिजल्ट, अच्छा प्राइस भी निकालना पड़ेगा क्या? हाँ सर वो तो निकालना ही पड़ेगा, तो फिर तो यहाँ लिखेंगे price of one future contract rupees one twenty two point nine zero into thousand rupees एक लाख बाईस हजार नौ सौ। Point number three, as a result of the company stock price decreases. ठीक है भाई, पहले था स्टॉक, स्टॉक प्राइस डिक्रीज होने की वजह से क्या फ्यूचर प्राइस भी डिक्रीज होगा? यस, it means एक लाख इकतीस हजार एक लाख बाईस हजार नौ सौ हो गया। एक इन्वेस्टर है, उसका पोजीशन कौन सा था? Long position. लॉन्ग पोजीशन का मतलब सर, मतलब ये हुआ कि जब आपने पोजीशन लिया उस समय स्टॉक का प्राइस ज्यादा था, तो आपने कहा कि अपसाइड बैटिंग प्राइस एक लाख इकतीस हजार से ऊपर चला जाएगा, पर स्टॉक का प्राइस डिक्रीज होने से फ्यूचर का प्राइस भी डिक्रीज हो गया। इट मीन्स क्या आपको लॉस होगा कि प्रॉफिट लॉस ही हो जाएगा। तो लिखा will an investor that has a long position in one of future contract of R limited realizes gain और loss and what will be the amount of his. तो बस पॉइंट नंबर थ्री सर यहीं खत्म करेंगे कि यस यहीं खत्म करेंगे। Loss on long position of future, कितने रुपए का लॉस हो रहा है sir? One lakh thirty one thousand minus one twenty two nine hundred, तो हमें लॉस हो रहा है rupees eighteen hundred. That's it.
बस खत्म कहानी, खत्म कहानी। ओके सर, ठीक है, बात समझ में आ गई। इसको थोड़ा सा छोटा करना ज़रूरी है, ठीक है। क्वेश्चन अच्छा था, बस क्वेश्चन में एक बात थोड़ी सी बेकार वाली थी, डिक्रीज। अगर वो ऐसा बोलता ना क्वेश्चन में कि यार छः महीने बाद डिक्रीज हो जाता, तब मजा आता। फिर मैं जो दूसरा ये जो फ्यूचर प्राइस है ना, वो यहाँ 1.04 लेकर बना था, 1.04 लेके, तो फिर यहाँ कुछ और आता। पर भाई साहब ने डेट ही नहीं दिया, तो हम मान के चल रहे हैं आज ही लॉन्ग पोजीशन लिया और आज ही के आज में डे के एंड में डिक्रीज हो गया, यही मान के हमने क्वेश्चन बना लिया। सर क्या माना, कुछ लिखना पड़ेगा? कुछ नहीं लिखना, आपके इंस्टीट्यूट ने भी कुछ नहीं लिखा। ठीक है जी, कैसा लगा क्वेश्चन सर? अच्छा था वैसे तो। अगले क्वेश्चन पे चले जी। चलिए जी, ये क्वेश्चन आपके सामने है। Mister S G sold, mister S G sold, sold का मतलब sir short position, five four month Nifty future on first Feb 2020 for rupees nine lakh. ये फाइव ना छुपा कर दे रखा है, ये लो, और परेशान करने वाली बात है। फाइव वही ऐसा छुपा कर देना तो गलत बात है ना यार, वही फाइव उन्होंने छुपा कर दे रखा, ठीक। मतलब सर पांच कॉन्ट्रैक्ट, यस, और कब का कॉन्ट्रैक्ट है? फेब 2020 का, फोर मंथ बाद। At the time of closing of trading on the last Thursday of May 2020 expire. Last Thursday क्या कहता है सर? बेटे मेरी बात समझने की कोशिश करना। जैसे दिसंबर फ्यूचर लिया मैंने, तो दिसंबर में क्या इकतीस दिसंबर को क्लोज होता होगा प्राइस? नहीं बेटे, दिसंबर का लास्ट वीक लास्ट थर्सडे को क्लोज करते हैं। जब मैं बोलता हूँ फैब का फ्यूचर लेना है तो मतलब लास्ट थर्सडे का फ्यूचर लिया जाता है, लास्ट थर्सडे को क्लोज होता है, ठीक है। It means कोई भी मंथ वाला फ्यूचर ले रहे हो तो उसको वो जो सौदा जो कटता है, अगर मैं बोलता हूँ मार्च फ्यूचर तो वो मार्च थर्टी फर्स्ट मार्च नहीं होगा, मार्च का लास्ट थर्सडे माना जाता है, उसी दिन होता है। तो बोला at the time of closing of trading on last Thursday of May 2020। देखो सुना, सुनोगे बेटे, फ्यूचर, निफ्टी फ्यूचर है फर्स्ट फैब, फर्स्ट फैब को आपने ट्रेड, अ, वो किया है, कौन सा पोजीशन लिया, शॉर्ट पोजीशन। कितने रुपए, रुपए अभी हम निकालेंगे, बोले 9 लाख रुपए लगा दिया, 4 मंथ फ्यूचर में खेल रहा है, तो फैब से गिन लो, फैब आएगा कि पूरा, यस, फैब, मार्च, अप्रैल, मई। तो मई 20 को जो फ्यूचर था, जितने पे भी आपने बैटिंग किया था वो कितना हो गया, बोले वो हो गया 2100। तो जब आप बैटिंग कर रहे थे तो कितने पे बैटिंग कर रहे थे ये निकालना पड़ेगा। Yes, index turnout the contract multiplier is 75, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट साइज जो है वो 75 शेयर्स का है, अब मैं बाद में समझाऊंगा। Based on the above information calculate price of one future contract on Feb 2020, price of one future contract on first Feb. मेरी बात समझने की कोशिश करना, अब अच्छे से समझना। सर हम कहाँ खड़े हैं, फैब, यहां से 4 महीने बाद क्या आ जाएगा, मई। हम स्पॉट भी होता होगा यहाँ, यस सर ये मैं पहले भी स्पॉट होता होगा, इसके अलावा मार्च फ्यूचर होता होगा, इसके अलावा अप्रैल फ्यूचर होता होगा, इसके अलावा मई फ्यूचर होता होगा। तो हम लोगों को जो निकालना वो स्पॉट प्राइस नहीं निकालना, हमें निकालना है कि फैब को मई फ्यूचर का क्या प्राइस अवेलेबल था और वो प्राइस निकालेंगे। अब वो प्राइस कैसे निकाला जाएगा मैं पहले डिटेल में डिस्कशन कर दूं, फिर कैलकुलेशन करवा दूंगा। तो बोलो कितने रुपए में बैटिंग किया था? सर हमने 9 लाख रुपए की बैटिंग किया था, 9 लाख रुपए शॉर्ट पोजीशन। कौन सा वाला फ्यूचर? सर फैब में जो मई वाला फ्यूचर है ना उस पर, ठीक है। और कितने कॉन्ट्रैक्ट थे? सर 5 कॉन्ट्रैक्ट थे, तो एक लाख पचास हजार, ये दिख रहा 5, तो 9 लाख डिवाइडेड बाय 5, तो सर हमने एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार रुपए का बैटिंग किया, सीधी सी बात है। एक में कितना था? 75, एक कॉन्ट्रैक्ट में 75 निफ्टी था, 75 शेयर थे, तो बताओ एक शेयर का प्राइस कितना। ये जो टोटल प्राइस है ये एक कॉन्ट्रैक्ट का है, वैसे तो निकल गया, एक कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस पूछा निकल गया, पर मैं आखिर मुझे कंपैरिजन करना है, तो एक लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय पचहत्तर, तो बोलो कितना, 2400 रुपये निकला। ये निकला बेटे 2400। मुझे निकालना क्या है, मुझे 2400 नहीं निकालना, मुझे निकालना एक लाख अस्सी हजार, वो मैं निकाल दूंगा पॉइंट नंबर 1 में, कोई दिक्कत की बात नहीं। मेरा क्वेश्चन क्या है, मेरा क्वेश्चन है जब मैं फैब में खड़ा था तो मैं बैटिंग किया, कौन सा वाला फैब में, स्पॉट मुझे नहीं मालूम, मुझे फ्यूचर मालूम है। फैब को भाई मैं कह रहा हूँ कि मई के समय, मई मंथ में जब प्राइस क्लोज होगा तो प्राइस 2400 से नीचे जाएगा, नीचे। और प्राइस कितना हो गया, बोले प्राइस हो गया 2100। वाओ, मैं तो बोल रहा था नीचे जाएगा, नीचे गया 2100 हो गया। क्या मैं जीता? यस। कितने का जीता वो निकाल लेंगे हम लोग, ठीक है। उसके लिए ये 2400 मुझे निकालना पड़ेगा, वो मैं निकाल लूंगा। पहले देख तो ले मांग क्या रहा है। पहले पॉइंट में तो 1,80,000 आ गया, बात खत्म। Point number 2, approximate Nifty Sensex on first Feb, ठीक है। If the price of future contract on same date, approximate Nifty Sensex first Feb, first Feb को अप्रोक्सीमेट निफ्टी सेंसेक्स निकालना, ठीक है जी। सर ये निकालना कि ये कि वो आप आगे देखेंगे। If the price of future contract on same date was theoretically correct, अच्छा, on the same day risk free rate कितना दिया है 9%, डिविडेंड यील्ड कितना दिया है 6%। सुनो सुनो बेटे कहानी, थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालते थे, हाँ सर कैसे निकालते थे जरा बताना। सपोज मुझे फैब में हूँ और मुझे मई का निकालना तो मैं ऐसे निकालता था, F is equal to S one plus R minus D, ऐसे निकालता था। यस। अभी बोले क्या ये थियोरेटिकल है? नहीं सर, ये एक्चुअल है, एक्चुअल। अब वो इस पॉइंट में क्या बोल रहा है, वो पॉइंट में बोल रहा है मान लो कि ये जो एक्चुअल फ्यूचर प्राइस है कितना 2400, यही थियोरेटिकल है। हमने ऐसा क्वेश्चन बनाया था। It means क्या दोनों एक जैसे? हाँ। तो इसका मतलब उसने हमको ये दे दिया है, उसने ये 2400 हमको दे दिया है और हमको ये भी पता है, हमको ये भी पता है, तो क्या एस निकल सकता है? यस। और मुझे एस ही निकालना। पॉइंट नंबर 2 में यही बोल रहा है, approximate Nifty Sensex on first Feb 2020 if the price of future contract on same date was theoretical correct, theoretically correct, ये इंपॉर्टेंट। मतलब जो एक्चुअल फ्यूचर प्राइस है फैब में जो अवेलेबल है एक्चुअल, वही थियोरेटिकल भी है। तो बताओ फिर तो निकाल ही लेंगे। मैक्सिमम कॉन्टेंगो आप बैकवर्डेशन, ये मैं समझा रहा हूँ। Point number 4, the pay off the transaction, pay off निकालना है, मतलब वही, ये तो प्रॉफिट लॉस तो वैसे निकल जाएगा। Carry out calculation on month basis, thank God. मतलब यार वैसे भी तो हम मंथ बेसिस पे ही निकालते हैं भाई साहब, अच्छा बुरा होता जब वो बोलता डेज बेसिस पे निकालो। सर स्टार्ट करेगी क्वेश्चन, चलो बनाना स्टार्ट करते हैं, धीरे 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 काम करने वाले हैं हम लोग। ओके सर, चलो जी, तो पहला काम, पहला काम price of one future contract.
Price of one future contract on first Feb 2020। तो बताइए बेटे टोटल कितना है? 9 लाख। टोटल अमाउंट है 9 लाख और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स 5 कॉन्ट्रैक्ट्स, तो price of one future contract divided by 5 कितना है? एक लाख अस्सी हजार। रुपीज वन लाख एटी थाउजेंड। पहला काम तो हो गया। आ, प्राइस ऑफ वन निफ्टी भी निकाल ही लेता हूँ। यस, जरूरत पड़ेगी ना यार, यहीं कर लेता हूँ, ये रिक्वायरमेंट नहीं है फर्स्ट पॉइंट में। Price of one Nifty future for कब का ये? मई 20। एक लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय पचहत्तर, तो आ गया 2400। बस आप कंफ्यूज ना हो, आपका ये तो कहना नहीं है कि सर 2400, अ, क्यों आएगा, दिया तो है मई का और कितना दिया है सर 2100 दिया। बेटे 2100 तो उस दिन जाकर हो गया, मई में जाकर। आज फैब है, आज का स्पॉट प्राइस मुझे पता नहीं है, पर आज के दिन फैब में ही मुझे ब-, जो बैटिंग कर रहा हूँ वो मई फ्यूचर के लिए कर रहा हूँ, और मई फ्यूचर जो ट्रेड हो रहा है वो कितने पे हो रहा है, 2400 पे हो रहा है, यहाँ तक बात। और मेरी जो बैटिंग है वो है अपसाइड की downside, downside short position ले रखा है। मैं ये कह रहा हूँ कि प्राइस जो है वो 2400 से मई में 2400 से नीचे जाएगा, यहाँ तक। फर्स्ट वाला पॉइंट यहीं तक था, 1,80,000 तक, वो हमने कर लिया। पॉइंट नंबर 1 हमारा कवर हो गया। Point number two, point number 2 हमने डिस्कस कर चुका है। हमें क्या निकालना है, हमें स्पॉट प्राइस निकालना है, ये मान के कि ये जो प्राइस है ये थियोरेटिकल, थियोरेटिकली करेक्ट है। पॉइंट नंबर 2 कर लेते हैं। Point number 2, calculation of spot price on Feb 2020। ये मानकर कि theoretical price is equal to actual future price. Actual price का मतलब स्पॉट का price, actual future price. Formula हमको पता है, F is equal to S, dividend yield दिया होगा, डिविडेंड यील्ड ही देना चाहिए अगर सेंसेक्स है। देखो देखो हाँ 9% और 6%, क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग लूँगा? नहीं, मैंने पहले भी मना कर दिया। तो सर अब तो हम सीधा भी तो काम कर सकते हैं, वैसे ही करने वाला हूँ मैं। 1 plus R minus D into T, ये लो सीधा सीधा काम। बोलो स्पॉट प्राइस कितना है? 2400, नहीं 2400 नहीं, स्पॉट प्राइस तो निकालना है भाई, गलती हो गई थी सर। फ्यूचर प्राइस दिया है 2400, okay. S 1 plus R और डी कितना है? आर 9 और डी 6, Zero point zero nine minus zero point zero six और टाइम कितना है? फोर मंथ की थ्री, भूल गया मैं, फोर मंथ था कि थ्री था? Four month, four divided by twelve और एक फुल ब्रैकेट। ठीक है जी, ओके सर, चौबीस सौ is equal to S into point zero nine minus point zero six into four divided by twelve plus one, one point zero one. तो spot price is equal to twenty four hundred divided by one point zero one, तो क्या rupees two three seven six point two four है। लिखूं कि नहीं लिखूं फ्रैक्शन? सर इंस्टीट्यूट का ऐसा लगता है आपको कोई भरोसा है क्या? कोई भरोसा नहीं, काट दिया तो लिख देते, दो डिजिट में लिखने में कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, यहाँ तक ओके सर, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। This is spot price, this is future price, और ये कब अवेलेबल है? ये अवेलेबल है फैब में। मेरी बात समझने की कोशिश हो रही है? यस, फैब को ही स्पॉट प्राइस कितना है तेईस सौ छिहत्तर और फ्यूचर प्राइस कितना है चौबीस सौ। आगे क्या बोल रहा है, पॉइंट नंबर टू भी हो गया हमारा। द हाँ जी बच्चों, तो अब यहाँ तक तो हमारा हो गया, यहाँ तक कोई समस्या है कि यहाँ तक सब छोटी सी भी समस्या नहीं है, और ये हमने कर लिया। ठीक है, स्पॉट प्राइस हमको समझ में आ गया। अब क्या मांग रहा है, अब एक बार और देख लेते हैं। पॉइंट नंबर थर्ड में बोला है the maximum contango and backwardation. Backwardation sir ये क्या है, बैकवर्डेशन कॉन्टेंगो क्या है, समझा रहा हूं बेटे, आराम से सुनना मेरी बात को, ध्यान से समझना। क्या स्पॉट प्राइस पता है? हाँ सर, two three seven six point two four. क्या फ्यूचर प्राइस पता है? हाँ सर, एक सिंपल सा क्वेश्चन, स्पॉट प्राइस से फ्यूचर प्राइस कभी भी ज्यादा होगा कि कम होगा? आज तक बताओ क्या हुआ है? सर ज्यादा ही आएगा, क्योंकि स्पॉट में हम इंटरेस्ट जोड़ते हैं तो ज्यादा आता है। हाँ डिविडेंड अगर ज्यादा हो जाए तो अलग बात है, पर ऐसा हुआ नहीं सर आज तक जितने भी क्वेश्चन किए। इसका मतलब जनरली क्या होता होगा सर, जनरली फॉरवर्ड रेट या फ्यूचर रेट हमेशा ज्यादा होता है, फ्यूचर रेट हमेशा ज्यादा होता है। अगर हम बात करें थ्योरेटिकल, it means यहां भी फ्यूचर रेट कितना है, 2400 है, ठीक है। पर क्या ऐसा हो सकता है कि फ्यूचर रेट 2200 हो जाए? यस, हो सकता है। कैसे हो सकता है सर? जब आप बेटे मैं थ्योरेटिकल बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक्चुअल बात कर रहा हूं। अगर मैं कहता हूं एक्चुअल में, एक्चुअल फ्यूचर प्राइस किसके हिसाब से डिसाइड होता है? डिमांड एंड सप्लाई। और डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से ये 2400 रुपए है और डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से कम भी हो सकता है, पर जनरली फ्यूचर रेट ज्यादा होता है। अगर फ्यूचर रेट ज्यादा है किससे? स्पॉट से, तो ये आपके हिसाब से सीधा सीधा बात समझ में आ रही है। लेकिन फ्यूचर रेट कम है, कम है, फ्यूचर रेट कम है, ऐसा होता नहीं है, ये तो सर उल्टा हो रहा है। यस, अगर फ्यूचर रेट ज्यादा है जो कि ज्यादा होना चाहिए, उसको बोलते हैं सीधा बदला। अगर फ्यूचर रेट कम है तो उसको बोलते हैं उल्टा बदला। हिंदी की बात कर रहा हूं, हिंदी, सीधा बदला उल्टा बदला आपके मार्केट में चलेगा। सीधा बदला बोलेगा, सीधा बदला तो कहेगा यार फ्यूचर रेट ज्यादा है, सीधा बदला। फ्यूचर रेट कम है तो इसको क्या बोलते हैं? उल्टा बदला। हालांकि इंग्लिश में इसका कुछ और नाम है, सीधा बदला को बोलते हैं कॉन्टेंगो, और सर उल्टा बदला है तो उसको बोलते हैं बैकवर्डेशन, बैकवर्डेशन। ओके सर, अच्छा, और स्पॉट में से फ्यूचर माइनस करते हैं तो उन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या कहलाएगा? बेसिस। इसको बोलते हैं बेसिस। अब बताओ, बेसिस नेगेटिव भी हो सकता है और बेसिस पॉजिटिव भी हो सकता है। अब आपके खेल है बेटे, अगर बेसिस नेगेटिव है तो बताइए उल्टा बदला है कि सीधा बदला, बैकवर्डेशन है कि कॉन्टेंगो है? आराम से सोचो। सर हमारे हिसाब से फ्यूचर रेट ज्यादा होना चाहिए, ज्यादा। It means अगर बेसिस नेगेटिव है, फ्यूचर रेट ज्यादा होगा तो बेसिस नेगेटिव आएगा। अगर बेसिस नेगेटिव है तो हम इसको सर कॉन्टेंगो मार्केट बोल देंगे, सीधा बदला, क्योंकि फ्यूचर ज्यादा हो। अगर फ्यूचर कम है तो बेसिस पॉजिटिव आ गया, इसको बोल देंगे कौन सा? बैकवर्डेशन, उल्टा बदला। याद है सर? बेसिस का फॉर्मूला चेंज कर दे कि एफ माइनस एस नहीं कर सकते, बस यही पूछा है, तो वो तो आप दिखा दोगे आराम से। तेईस सौ छिहत्तर माइनस चौबीस सौ, बात खत्म। पर फिर भी थोड़ी बहुत बातें लिखवा दूं तो ज़्यादा अच्छा। ठीक है, तो कौन सा पॉइंट कर रहे हैं? Point number 3, maximum contango और बैकवर्डेशन, यही पूछा था। यस, मैक्सिमम कॉन्टेंगो और बैकवर्डेशन। तो वैसे तो सीधा निकाल सकता हूं, पर इस पे थ्योरी लिखवाने का थोड़ा सा बनता है। सबसे पहले बात करूंगा basis. Basis is is different, difference, basis is the difference between, basis is the difference कर देना, between spot rate and future rate. Basis का फॉर्मूला लिख दूं, basis is equal to F minus F. ठीक है, आगे आओ। If future rate is more than spot rate, then basis is negative and called contango. Contango अगर स्टॉक एक्सचेंज में जाकर पूछोगे ना, फ्यूचर में ट्रेड कर रहे हो, बोलेगा मार्केट क्या चलो, कॉन्टेंगो है, कॉन्टेंगो। कॉन्टेंगो का मतलब फ्यूचर रेट ज़्यादा है। ठीक है, कॉन्टेंगो को सर लिख देते ना, हिंदी में भी लिख दूँ, ठीक है, सीधा बदला, सीधा बदला। If future rate ज़्यादा, ठीक है, सीधा, if future rate is less than spot rate, then basis is positive and called. Future rate कम हो गए, होना नहीं चाहिए वैसे, तो इसको हम क्या बोलेंगे, बैकवर्डेशन। और इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, उल्टा बदला, सीधा बदला। तो finally maximum contango, future rate जाता है तो कॉन्टेंगो ही आएगा। यस, इस क्वेश्चन में is equal to कितना है फ्यूचर प्राइस, चौबीस सौ minus two three seven six point two four, answer चौ-, चौबीस सौ minus two three seven six point two four, twenty three point seven six. ठीक है, बेसिस निकालना निकाल लेना, बेसिस नेगेटिव आएगा, सॉरी बेसिस पॉजिटिव, अ, नेगेटिव आएगा। ठीक है सर, बात समझ में आ गई, that's it. तो कितना पॉइंट हो गया, तीन और तीन ही पूछा था शायद। ओहो, point number pay off the transaction भी पूछा। आपकी बैटिंग, बैटिंग आपने क्या किया था सर, हमने बैटिंग किया था, कौन सा पोजीशन लिया था आपने, सोल्ड शॉर्ट पोजीशन, और क्या हो गया, इक्कीस सौ हो गया, इक्कीस सौ हो गया तो आपको तो प्रॉफिट हो गया। तो लिखते हैं pay off the transaction, point number four, pay off the transaction. क्या नाम था उस भाई साहब का जो जिसके लिए हम काम कर रहे हैं, mister S G take टुक, टुक लिखते हैं, मिस्टर एस जी टुक short position at rupees 2400. On maturity future price rupees नहीं आना चाहिए, 2100। Hence लॉस के profit, gain, profit on short position, profit is equal to चौबीस सौ माइनस इक्कीस सौ, और एक कॉन्ट्रैक्ट में कितना है, पचहत्तर है शायद, seventy five, seventy five into five, ठीक है सर, बात समझ में आ गई, सेवेंटी फाइव ही है ना, सेवेंटी फाइव, ठीक है, सेवेंटी फाइव इंटू फाइव, एक निफ्टी, तो एक कॉन्ट्रैक्ट में पचहत्तर निफ्टी और टोटल मिलाकर पाँच कॉन्ट्रैक्ट। चलो देखते कितने रुपए से जीत हुई। चौबीस सौ माइनस इक्कीस सौ इंटू पचहत्तर इंटू पाँच, तो कितना रुपीस एक लाख बारह हजार पाँच सौ। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बिल्कुल मजा आ गया सर, दिल खुश हो गया। इसमें सब कुछ था, इसमें हमने ये नई चीज पढ़ लिया, कॉन्टेंगो, उल्टा बदला सीधा बदला, उसके अलावा ये सारी चीजें हो गई, बहुत कुछ था इस क्वेश्चन में, शुरू से ही अच्छी बात थी। आज की क्लास के लिए बहुत हो गया। अगली क्लास में हम लोग एक दो क्वेश्चन छूटा हुआ है पर वो हम लास्ट में करेंगे। अगली क्लास में हम करने जा रहे हैं बीटा मैनेजमेंट, ये बचा हुआ हमारा पॉइंट नंबर थर्ड बचा हुआ, उसके बाद खत्म। एक कमोडिटी फ्यूचर है थोड़ा सा, वो तो एक क्लास में ही हो जाएगा। तो चले, okay, bye bye, thank you, thank you so much.